हेलो गाइज हमारे चैनल में आपका स्वागात है आज मैं बनाने जारी पांच रुपए के बिस्किट के पैकेट से कपकेक मैंने बिस्किट ले लिये हैं घी गरम कर लिया है इसमें मैं बिस्किट को फ्राई करूंगी तो एक-एक करके मैंने डाल लिये ये कडाई में थोड़े से फ्राई हो जाएंगे तो थोड़े से क्रंची हो जाएंगे ये तो मैंना इनको घी में इनको बड़िया फ्राई कर रहे हूं और ये मैंने दूसरे बिस्किट ले लिये हैं दो टाइप के बिस्किट मैंने फ्राई कर लिये हैं घी में थोड़े फ्राई कर लिये और ये मैंने फ्राइ कर लिये हैं, क्रंची हो गए थोड़े-थोड़े से, आप में इनको एक जार लूँगी मिक्सी का, उसमें डालके इनको मिक्स कर दूँगी, पेस्ट बना लूँगी, ये मैंने मिल्क पाउडर लिया है, थोड़ा सा सोडा लिया है, और बनीला एसेंस, इन सबको डालके मिक्स कर लूँगी मैंने सबको मिक्स कर लिया है यह थोड़ी सी चीनी ली है मैंने इसमें चीनी डाल दूँगी थोड़ी सी और ड्राइफूड है यह ड्राइफूड चॉप करके डाल लूँगी इसमें अच्छा टेस्ट आता है तो यह मैंने एड़ कर दिया है यह किसमेस एड़ कर यह यह बादाम है इन सब को डालके मिक्स कर दूँगी अगर आपके पास प्लास्टिक के कपकेक है तो बो ले लो नी तो फिर छोटी छोटी बाउल आती है ना उनमें भी बन जाते हैं तो मेरे पास तो है नी तो मैंने छोटी सी बाउल ली है उसमें में इनको थोड़ा सा गी डालूंगी और फिर इनको ट्रांसफर करूंगी बाउल में तो मैंने गी डालके मिक्स कर दिया है और अमें ट्रांसफर करूंगी छोटी से बाउल में तो थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे तो इस्पंजी हो जाएंगी ज्यादा डाल देंगे ना तो अच्छे से पकेगी नहीं बनेंगी नहीं अच्छे तो मैं थोड़ा थोड़ा सा डाल रही हूँ यह मैंने गार्निस कर दिया है बादम गाजू किसमें से गार्निस कर दिया मैंने और ये कड़ाई ले लिए और ये जाली ले लिए इसके उपर रख दिया मैंने और अच्छे से कबर कर दूँगी अब हमारे बन चुके हैं कपकेक आप भी ट्राइ करके देखिए